नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर एक बार फिर उपस्थित हूँ। बड़ी शानदार वैकेंसी है, खासतौर से आईटीआई वालों के लिए पूरी डिटेल से बात करेंगे। कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, क्या क्राइटेरिया रखा गया है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होगी, सिलेक्शन की प्रोसेस कैसी होगी और इसी भर्ती के पुराने पेपर आपको कैसे मिलेंगे वो भी आपको जानकारी देंगे। पूरा कंप्लीट वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो ज़रूर करें। चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए क्योंकि हम इसी तरह का अपडेट, कंटेंट और न्यूज़ नोटिफिकेशन इस यूट्यूब चैनल पर आपको प्रोवाइड करवाते हैं। My dear, आपने बैकग्राउंड में देखा होगा बीएसएफ की भर्ती है, वाटर विंग की भर्ती है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय कहलाओगे। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर, गृह मंत्रालय भारत सरकार के अधीन वैकेंसी है। मैं कहूँगा वेरी वेरी ग्रेट अपॉर्चुनिटी। पूरी डिटेल से बात करेंगे, पदों की संख्या कितनी है, हमारे लिए तो वही सबसे अहम होती है। आइए डिटेल से जानते हैं, एक एक करके पॉइंट टू पॉइंट चर्चा करेंगे। सबसे पहले देखो, government of India, ministry of home affairs, directorate general border security force, BSF की वैकेंसी है। कहाँ पर वैकेंसी है? वाटर विंग में है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी आपकी। पोस्ट बी और सी यानी नॉन गजटेड पोस्ट होगी। खैर आईटीआई वाले हैं हम तो, तो नॉन गजटेड की पोस्ट ही मिलती है, लेकिन मिले तो सही। अगर डिटेल से मैं बात करूं तो सबसे पहले ये देखो, आईटीआई वालों के लिए जो पोस्ट का नाम है ना, उसका नाम है हेड कांस्टेबल। ठीक है, तो हेड कांस्टेबल की वैकेंसी पहले भी आई थी, आपको याद हो तो कांस्टेबल के नाम से भी पहले आई थी। तो हमारे एप्लीकेशन पर एक Lifetime membership नाम से प्लान है, जिसमें इसके हेड कांस्टेबल के भी और कांस्टेबल के भी प्रीवियस पेपर अवेलेबल है। तो आप ज़रूर पेपर वहाँ से डाउनलोड कीजिएगा और ये प्रीवियस पेपर पढ़कर ज़रूर जाइएगा। देखो, इसमें भी अगर हम डिटेल से सबसे पहले बात करें Electrician वालों के लिए, तो ये रहा आपका हेड कांस्टेबल, वर्कशॉप में पोस्टिंग मिलेगी, Electrician, एचसी, वर्कशॉप, Electrician. समस्या ये है my dear, मात्र दो सीटें हैं। अब देखो, वैसे तो यार वाटर वर्क्स में उसमें है, विंग में तो Electrician दो ही होंगे। अगर फील्ड में या कहीं लाइन पर होता तो तो मान लेते कि बहुत सारी वैकेंसी हो सकती थी। एक सीट अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है और दूसरी रिजर्व कैटेगरी की है। रिजर्व में किसकी है वो आपको बता देता हूँ मैं, ओबीसी वालों के लिए है, यानी एक ओबीसी की, एक अनरिजर्व कैटेगरी की है। तो टोटल यहाँ पर दो सीटें हैं। ठीक है, अब मैं आपको कुछ डिटेल बता देता हूँ, सुनिएगा। अगर आप इन दो कैटेगरी के अलावा कहीं से भी अप्लाई करते हैं तो आपके लिए केवल मात्र एक सीट होगी अनरिजर्व वाली। जैसे मैं एग्जांपल दे देता हूँ, अगर आप अनरिजर्व से फॉर्म अप्लाई करेंगे तब भी केवल एक ही सीट आपके लिए है।
अगर आप ई डब्ल्यू एस से अप्लाई करेंगे तब भी आपके लिए केवल यही एक सीट है, और अगर आप एस सी या एस टी से कहीं भी अप्लाई करते हैं कैटेगरी से तब भी आपके लिए एक ही सीट है। हाँ, एक ही सिचुएशन में फ़ायदा है, अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तब आपके लिए दोनों सीटें हैं। कैसे? अगर मेरिट में हायर आते हैं, टॉपर रहते हैं तो जनरल में भी सिलेक्शन अनरिजर्व में भी हो जाएगा, और नहीं तो अपनी कैटेगरी तो है ही। यानी ओबीसी के दो बच्चों का यहाँ पर सिलेक्शन होने की जो है वो संभावना है। बाकी देखो किसकी कितनी सीटें हैं, सबकी डिटेल बता देता हूँ एक बार। ए, सब इंस्पेक्टर की भी है यहाँ पर, और सब इंस्पेक्टर की अलग अलग है। और हेड कांस्टेबल देखो, ये जो मास्टर है इनकी टोटल 35 सीटें हैं, यानी 35 सीटें, और सबसे ज़्यादा है सत्तावन सीटें माय डियर इंजन ड्राइवर की। किसकी है? इंजन ड्राइवर की सबसे ज़्यादा है। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है वो आपको देखनी होगी। और इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए भी एक सीट है यहाँ पर, लेकिन वो रिजर्व कैटेगरी में है, और रिजर्व कैटेगरी में भी वो किसकी है? ओबीसी की है, ठीक है ना। रिजर्व कैटेगरी में इलेक्ट्रॉनिक्स वाली है तो वो भी आपकी ओबीसी की है। और उसके बाद में मशीनिस्ट, कारपेंटर और प्लम्बर, प्लम्बर वालों की भी दो सीटें हैं यहाँ पर, एक अनरिजर्व की है और एक ओबीसी वालों की है। तो दो दो सीटें हैं सबके लिए। टोटल यहाँ पर एक सौ बासठ सीट है, ठीक है। एज क्राइटेरिया आपको बता देता हूँ मैं। हेड कांस्टेबल वर्कशॉप ये रहे, ठीक है। तो आईटी वाले जितने भी है वो वर्कशॉप में ही होंगे। 20 से लेकर 25 वर्ष के बीच बीच में आपकी एज होनी चाहिए, यानी 20 वर्ष जिसने कंप्लीट नहीं किया वो नहीं अप्लाई कर पाएगा। 25 वर्ष से ऊपर किसी की एज है तो वो अप्लाई नहीं कर पाएगा। हालांकि रिजर्व कैटेगरी में जितने भी है उनको यहाँ पर एज पर रिजर्वेशन, एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। जो भी एज क्राइटेरिया होगा उसके तहत आपको छूट मिल जाएगी। अगर मैं आपको पे स्केल की बात दिखाऊं यहाँ पर तो आईटी वालों के लिए ठीक है, शानदार पे स्केल है। देखो ये है टोटल आपका पे स्केल। पे स्केल कितना है? पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये का, और पे लेवल आपको 4 में रखेंगे। ऑल अदर अलाउंसेज जितने भी होंगे वो सारे अलाउंसेज आपको यहाँ पर मिलेंगे, यानी डियरनेस अलाउंस आपको मिलेगा और अदर बेनिफिट जितने भी होते हैं वो सारे यहाँ पर मिलेंगे। पच्चीस पाँच सौ आपका पहला बेसिक होगा। इस पच्चीस पाँच सौ के बेसिक में आप अपना लगभग राउंड फिगर में 50% डियरनेस अलाउंस मान लीजिए, वो अगर ऐड करते हैं इसमें तो लगभग आपका तेरह हज़ार रुपये वो इसमें काउंट होगा। आप यूँ कह सकते हैं कि कैश इन हैंड आपका, यानी सारी कटौती करने के बाद पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास आपको फर्स्ट सैलरी मिल सकती है। तो पूरी अपॉर्चुनिटी है। आई होप आपका इसका बेनिफिट आपको इसका उठाना चाहिए। जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स है उनको अप्लाई करना चाहिए। 20 से 25 साल की एज क्राइटेरिया बहुत छोटा रखा है वैसे देखा जाए तो। इसमें देखो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, इस पर एक नज़र डाल देते हैं हम। हेड कांस्टेबल वर्कशॉप वालों के लिए ये है एजुकेशनल क्राइटेरिया, आपको क्या-क्या क्वालिफिकेशन इन्होंने रखी गई है आपके सामने। तो मैट्रिकुलेशन यानी टेंथ एसएससी बोल दो, एक ही बात है। उसके बाद में आईटीआई का डिप्लोमा यानी आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए पर्टिकुलर, जैसे Electrician वाले हैं तो उसके पास Electrician का होना चाहिए, ये रहा, ठीक है। एसी टेक्नीशियन में कोई अप्लाई करेगा तो उसके लिए एसी टेक्नीशियन का हो। इलेक्ट्रॉनिक्स में जिस आईटीआई होल्डर है उनके पास इलेक्ट्रॉनिक्स का होना चाहिए। मशीनिस्ट से जो है वो मशीनिस्ट, और कारपेंट्री या प्लम्बर से कोई अप्लाई करेगा तो प्लम्बर का उसके पास होना चाहिए, ठीक है। जिसमें आप अप्लाई करेंगे वो आपके पास होना चाहिए। अप्लाई करने की लास्ट डेट क्या है? अप्लाई करने की लास्ट डेट जनरली ये मेंशन नहीं करते हैं, लेकिन इनका हमेशा का एक ही रूल रहता है कि जो भी हम ये एडवर्टीजमेंट पब्लिश करते हैं उसके थर्टी डेज़ के अंदर अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। आप इसको कल का मान सकते हैं, यानी 27 मई ये न्यूज़पेपर में जो आया है, 27 मई 2024 से आप यूँ समझ लीजिए कि ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके लिए अवेलेबल है। तो आप एक महीने का टाइम यानी 26 जून तक इसे मानकर चलें। लेकिन मैं तो यही कहूँगा कि 26 जून का इंतज़ार करें क्यों, ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी विजिट करेंगे और ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अभी इसका फॉर्म अप्लाई आप कर दीजिए, क्योंकि आज आपके लिए अवेलेबल होगा। जितनी भी कैलकुलेशन की जाएगी, जैसे एज वो 20 से 25 मांग रहे हैं, 1 जुलाई 2024 के अकॉर्डिंग गणना की जाएगी इनकी, ठीक है ना। इन्होंने एग्जाम्पल भी दिया है कि हम जो 22 से 28 एसआई के लिए एज मांगी है उसमें 1 जुलाई 2000 के अनुसार हम गणना कैसे करेंगे, ठीक है। इसके अलावा और ज़रूरी महत्वपूर्ण बात क्या है आपके लिए, हाँ थोड़ा सा फिजिकल क्राइटेरिया इन्होंने ज़रूर रखा है। मैं मैक्सिमम वाला बता देता हूँ, मिनिमम वाला देखो एसटी के जो बच्चे हैं ना उनके लिए तो है 160 सेंटीमीटर की हाइट और 73 से 78 के सेंटीमीटर का चेस्ट चाहिए, फुलावट और बिना फुलावट वाला 73 और 78 हो गया। बाकी अगर आप अलग अलग जगह से बिलोंग करते हैं ना तो उनके लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर की हाइट है, कोई गढ़वाल गोरखा अगर उस तरह से है तो एक सौ बासठ पॉइंट पाँच है, वो अलग अलग है सबके लिए। तो ये आप उसमें से डिटेल जो है वो देख लेंगे। ग्रुप सी से अगर आप अप्लाई करेंगे तो सभी बच्चों के लिए सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है, ऑनलाइन आपको पे करनी पड़ेगी। याद रखना ये रजिस्ट्रेशन फ़ीस है, रजिस्ट्रेशन फ़ीस हमेशा नॉन रिफंडेबल होती है, तो ये आपको रिफ़ंड नहीं होती है, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और बाकी किसी भी जानकारी के लिए इस तरह के अपडेट जब भी आते हैं तो हम सबसे पहले टेलीग्राम पर ही आपको अपडेट देते हैं, तो आपको हमारा टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अब बात करते हैं इसके एग्ज़ाम पेपर की। एक रिटन एग्ज़ाम होता है, और उस रिटन एग्ज़ाम में आपकी ट्रेड से संबंधित भी क्वेश्चन आते हैं, जीके जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन भी आते हैं और कुछ मैथ और रीजनिंग के भी इसमें क्वेश्चन आते हैं। तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप हेड कांस्टेबल का, बीएसएफ का ही कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल दोनों प्रीवियस पेपर पढ़कर ज़रूर जाइएगा। हमने यूट्यूब पर भी आपको हल करवा रखा है और एप्लीकेशन में भी आपको हमने उसे प्रोवाइड करवा रखा है। तो हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मेंबरशिप प्लान के तहत आपको केवल एक बार मात्र एक सौ पंद्रह रुपये पे करने होते हैं, लाइफ टाइम उसकी वैलिडिटी है और ऑल टेक्निकल एग्जाम्स के पेपर PDF हम आपको वहाँ पर प्रोवाइड करवाते हैं। सो आप वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकेंगे। पूरा पेपर अच्छे से पढ़ें ताकि क्वेश्चन का लेवल सब चीज़ें आपको पॉइंट टू पॉइंट देखने को मिले और सब चीज़ें आपको वहाँ से समझ में भी आ जाए। पूरा पेपर पढ़कर ज़रूर जाइएगा और एलिजिबल है तो फॉर्म अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। अभी के लिए बस इतना ही अपडेट था। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। बहुत धन्यवाद।